हेलो स्टूडेंट्स, आज हम कंटिन्यू करेंगे part two chapter first business studies का CLASS12 का nature and significance of management. जैसा हमने लास्ट क्लास में मैनेजमेंट की डेफिनेशन, कैरेक्टरिस्टिक्स, इंपॉर्टेंस, इन चीज़ों के बारे में डिस्कस करा था। आज हम चैप्टर को कंटिन्यू करते हुए अगला जो हमारा टॉपिक है नेचर ऑफ मैनेजमेंट, मतलब जो मैनेजमेंट है उसका नेचर किस तरीके का है, मतलब या तो आप उसको साइंस बोल सकते हो या आर्ट बोल सकते हो। तो है क्या एग्जैक्टली जो आपका मैनेजमेंट है। तो हम सबसे पहले इसको कंपेयर करेंगे साइंस से। तो पहले हम साइंस के बारे में जानेंगे, साइंस का मतलब क्या होता है। तो साइंस क्या है, it is a systematic body of knowledge based on logically observed finding, facts and events. मतलब जो साइंस है वो जो एक सिस्टमेटिक तरीके की पढ़ाई या स्टडी है, नॉलेज है, जो कि आपको लॉजिकली बेस्ड जो फैक्ट है, इवेंट्स हैं, उन पे डिपेंड करता है। मतलब जिन चीज़ों के पीछे कोई ना कोई लॉजिक होता है या जो चीज़ साइंटिफिकली सही रहती हैं, करेक्ट होती हैं, वही साइंस में, वही इवेंट साइंस में पढ़े जाते हैं या जाने जाते हैं। अगर हम साइंस के फीचर की बात करें तो सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज, मतलब जब आप साइंस की बात करते हो तो एक प्रॉपर आपके पास साइंस का जो पढ़ने लिखने का जो मटेरियल होता है वो मटेरियल प्रेजेंट रहता है। मगर जब हम इसको मैनेजमेंट से कंपेयर करें पहले फीचर को, तो यदि साइंस में बात करूं मटेरियल की तो साइंस में मटेरियल अवेलेबल है जिससे आप साइंटिफिक नॉलेज गेन कर सकते हो। साथ ही साथ यदि मैनेजमेंट की भी बात करूं तो मैनेजमेंट में भी वो मटेरियल प्रेजेंट है। मतलब जहाँ पे जैसे आप एमबीए कर रहे हो, मास्टर इन बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, तो उसमें क्या है, आप मैनेजमेंट की पढ़ाई कर रहे हो, बीकॉम कर रहे हो, उसमें मैनेजमेंट, अभी अपन CLASS12 में पढ़ रहे हैं, पूरा बुक ही हमारे ऊपर जो मैनेजमेंट की बुक, मतलब जो पूरे फंक्शन है मैनेजमेंट के, उसी को डिस्कस कर। तो एक प्रॉपर बॉडी ऑफ नॉलेज या एक प्रॉपर मटेरियल आपके पास अवेलेबल है जिससे आप, तो हम ये कह सकते हैं कि जो पहला फीचर है साइंस का वो प्रेजेंट है काय में, मैनेजमेंट। दूसरा यदि हम बात करें, principle are based on experimentation. Experimentation का मतलब क्या होता है कि लगातार बार बार एक्सपेरिमेंट करके, ऑब्जर्वेशन करके, जैसे हमने बात करी बल्ब जो लाइट खोज करी, तो जब बल्ब की खोज करी तो लगभग हजारों बार उसको ट्राई करा गया मगर वो बल्ब जला नहीं। मगर जब एक बार वो चीज़ सफल हुई या एक बार वो चीज़ सक्सेस हुई तो वो अभी तक भी उसी तरीके से वो प्रिंसिपल वर्क करता है। या आप किसी भी साइंस के प्रिंसिपल को देखोगे या साइंटिफिक कोई भी डिस्कवरी को देखोगे तो वो लगातार कोई ना कोई एक्सपेरिमेंटेशन, ऑब्जर्वेशन के बेसिस पे बनाया गया और वो आज भी वैसे ही है जैसा आज से 200 साल पहले। जैसे हम लॉ ऑफ ग्रेविटेशन है ना, ग्रेविटी क्या कहती है कि कोई भी चीज़ यदि ऊपर से आएगी तो नीचे गिर रही है, तो सिंपल है, वो आज भी गिर रही है और जब लॉ बना तब भी गिर रही थी और उसके पहले, है ना, मतलब कि वो लॉ वर्क करते हैं किसी भी सिचुएशन में। यूनिवर्सल जो नेक्स्ट पॉइंट है आपका। दूसरा, जब हम मैनेजमेंट की बात करते हैं, मगर मैनेजमेंट क्या है, एक ह्यूमन नेचर पे डिपेंड करता है। क्यों?
क्योंकि जैसा हमने डिस्कस किया कि कोई भी चीज़ खुद से नहीं होती, जो पर्सन होता है, जो ह्यूमन रिसोर्सेज होते हैं, जो एसेट होते हैं, वो उस चीज़ को क्या करते हैं, मैनेज करते हैं। तो जब ह्यूमन रिसोर्स या ह्यूमन जो, अ, बीइंग, ह्यूमन बीइंग्स होंगे, वो जब उस चीज़ को क्या करेंगे, मैनेज करेंगे, तो वो उनकी कंडीशंस या उनकी जो सिचुएशंस होगी उसके अकॉर्डिंगली खुद को चेंज कर लेंगे, या जो प्रिंसिपल्स होंगे या जो मैनेजमेंट होगा उसको बदल लेंगे। तो इसका मतलब ये कह सकते हैं कि साइंस के प्रिंसिपल का ये वाला जो फीचर है साइंस में तो प्रेजेंट है मगर मैनेजमेंट में प्रेजेंट नहीं। तीसरा यूनिवर्सल वैलिडिटी। यूनिवर्सल वैलिडिटी का मतलब होता है आज जो साइंस का प्रिंसिपल इंडिया में वर्क कर रहा है वो अमेरिका में भी वर्क करेगा, वो अदर कंट्रीज में भी वर्क करेगा। ऐसा नहीं है कि कंट्री चेंज होगी तो प्रिंसिपल चेंज हो जाएगा, मतलब उसकी जो वैलिडिटी है वो यूनिवर्सल वैलिडिटी। मगर वहीं यदि मैनेजमेंट के प्रिंसिपल की बात करते हैं तो मैनेजमेंट के जो प्रिंसिपल्स हैं वो साइंटिफिक प्रिंसिपल जैसे यूनिवर्सल वैलिड नहीं कह सकते। क्यों? क्योंकि वो जो सिचुएशन होती है और जो कंडीशन होती है या जो पर्सन होते हैं, ह्यूमंस होते हैं, उनके अकॉर्डिंगली चेंज हो जाते हैं। जैसे आप देखते होंगे हमारे यहाँ भारत में कई कंपनीज हैं या फिर कई जैसे मॉल हैं, कई जो चीज़ें सर्विस देते हैं, उनकी जिस तरीके का मैनेजमेंट होता है और फॉरेन कंट्री का जो मैनेजमेंट होता है दोनों में फ़र्क रहता है, क्योंकि उनका जो मैनेजमेंट का तरीका है वो अलग है, तो उनके जो प्रिंसिपल उस संस्था में ऑर्गेनाइजेशन में वर्क कर रहे हैं वो डिफरेंट है। हमारे जो ऑर्गेनाइजेशन में वर्क कर रहे हैं जो हमारी कंडीशन के हिसाब से एप्लीकेबल होंगे हम उनको यूज़ करेंगे। तो आप ये कह सकते हैं कि पहला जो फीचर है साइंस का वो प्रेजेंट है मैनेजमेंट में, दूसरा प्रेजेंट नहीं है और तीसरा प्रेजेंट नहीं। तो जब आप कंपेयर करेंगे किसको, साइंस को मैनेजमेंट के साथ, तो आपको ये पता चलेगा कि खाली एक ही फीचर प्रेजेंट है किसका, साइंस का, काय में, मैनेजमेंट में। So it can not be considered as pure science और एग्जैक्ट साइंस। मतलब हम मैनेजमेंट को प्योर तरीके से साइंस नहीं कह सकते या एग्जैक्ट साइंस नहीं कह सकते, मगर हम इसको क्या बोलेंगे, but we can call it as a inexact science और सोशल साइंस। इनएग्जैक्ट साइंस का मतलब क्या है, ये पूरी तरीके से साइंस नहीं है मगर ये एक सोशल साइंस है। सोशल साइंस मतलब सोसाइटी एक तरीके से जो है और जो लोग हैं उनके अकॉर्डिंगली उस चीज़ को हम क्या कर रहे हैं, बदल रहे हैं। चले हम देखते हैं मैनेजमेंट को आर्ट से कंपेयर करके। तो यदि हम आर्ट की बात करते हैं तो art can be defined as systematic body of knowledge which require skill, creativity and practice to get perfection. मतलब आप बार-बार किसी चीज़ की जो स्किल है आपकी या जो क्रिएटिविटी है आपकी, उसकी बार-बार आप प्रैक्टिस कर रहे हो ताकि आप क्या कर सको, परफेक्शन पा सको। जैसे आप किसी आर्टिस्ट की बात करते हो तो आर्टिस्ट जैसे कोई सिंगर हो गया, जैसे कोई अच्छा तबला वादक हो गया, जैसे कोई अच्छा डांसर हो गया, तो वो लगातार उस चीज़ की प्रैक्टिस करता है तब वो आर्टिस्ट कहलाता है। वो उसका प्रोफेशन हो सकता है, जिस प्रोफेशन में वो प्रैक्टिस कर रहा है मगर ये जो आप आर्ट कह रहे हो, आर्ट क्या है, एक स्किल है, एक क्रिएटिविटी है, है ना। तो यदि हम मैनेजमेंट की बात करें आर्ट के साथ कंपेयर करके, तो पहले हम इनके फीचर्स को कंपेयर करेंगे। तो यदि हम बात करें पहले फीचर्स की, सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज या थ्योरेटिकल नॉलेज, मतलब जो आर्ट है वो एक प्रॉपर आपकी पढ़ाई होती है, जैसे आपने देखा होगा डिग्री होती है, म्यूजिक में डिग्री होती है, या अदर जो आप आर्टिस्ट बनते हैं पेंटिंग होता है उसमें डिग्री होती है, अलग-अलग जो फील्ड है उनमें आपकी डिग्री होती है। वैसे ही मैनेजमेंट में भी डिग्री होती है, प्रॉपर पढ़ाई होती है, प्रॉपर थ्योरेटिकल नॉलेज आप गेन करते हैं। तो आप ये कह सकते हैं कि जो पहला आपका फीचर है ये दोनों में ही प्रेजेंट है, आर्ट में भी और मैनेजमेंट में भी। यदि आप सेकंड पॉइंट की बात करते हैं तो पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशन। पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशन का मतलब होता है जो आर्टिस्ट है वो अपनी जो पर्सनल स्किल होती है वो उसको आर्ट में अप्लाई कर देता है। तो वैसे ही मैनेजमेंट में जो एक मैनेजर है वो अपने तरीके से क्या करता है, सिचुएशंस को या जो चीज़ें होती है उसको मैनेज करता है। तो जो आपका पर्सनल एप्लीकेशन है वो आर्ट में भी आप अप्लाई कर सकते हो, और जो आपका पर्सनल एक्सपीरियंस है, आपका पर्सनल जो आप चीज़ें अप्लाई करना चाहते हो वो आप मैनेजमेंट में भी अप्लाई कर सकते हो। तो आप ये कह सकते हो कि जो सेकंड फीचर है वो भी आर्ट का मैनेजमेंट में प्रेजेंट है। थर्ड पॉइंट की बात करें based on practice and creativity, तो यदि आप इसकी बात करें तो लगातार बार बार प्रैक्टिस करके बार बार जो क्रिएटिविटी है ना, मतलब बेस्ड ऑन बार बार जो आप प्रैक्टिस कर रहे हो, मतलब लगातार किसी एक चीज को परफॉर्म कर रहे हो। तो आप यदि बात करो आर्टिस्ट की, तो आर्टिस्ट तभी एक अच्छा आर्टिस्ट बनता है जब वो कई बार किसी चीज़ को या फेलियर होते हुए या हज़ारों बार कई चीज़ों को प्रैक्टिस करते हुए आगे बढ़ता है, तब वो एक परफेक्शन या आर्टिस्ट कहलाता है। तो वही कह रहा है कि बार बार जो आर्ट है उसको आप अपनी क्रिएटिविटी और जो प्रैक्टिस है उसके हिसाब से बना के रखते हो, फीचर है। उसी तरीके से यदि मैनेजमेंट की बात करें तो एक अच्छा मैनेजर आप उसको किससे जज करोगे, आप उसको भी उसकी जो क्रिएटिविटी है, जो सिचुएशंस हैं, उन सिचुएशन को किस तरीके से वो हैंडल करता है, ईजिली उन सिचुएशन से बाहर निकल आता है, या उसकी जो सालों साल की प्रैक्टिस है, जो एक्सपीरियंस है, वो, वो डिपेंड करता है। तो आप ये कह सकते हैं कि जो आर्ट का थर्ड फीचर है वो भी मैनेजमेंट में प्रेजेंट है। तो हम ये माने कि मैं कंपेयर अगर करते हैं तो सारे ही फीचर जो आर्ट के हैं वो मैनेजमेंट में प्रेजेंट है। और जैसा हमने डिस्कस किया था लास्ट, अ, फर्स्ट पार्ट में कि मैनेजमेंट की डेफिनेशन, तो मैनेजमेंट की डेफिनेशन ही एक बन जाती है जब आर्ट से आप उसको रिलेट करते हैं कि management is an art of getting things done by others, मतलब आप जो बाकी लोग हैं उनसे काम कराने का एक जो कला है आपके अंदर, उसको आप मैनेजमेंट कहते हैं। मतलब आपने प्रॉपर सारी चीज़ें मैनेज कर ली, तो ये मैनेज करना भी आपकी क्या है, एक कला है या एक आर्ट है। इसलिए आप कह सकते हो management can be considered as art. चलिए अब हम डिस्कस करते हैं मैनेजमेंट एज अ प्रोफेशन। जब हम प्रोफेशन की बात करते हैं तो profession can be defined as an occupation backed by specialised knowledge and training in which entry is restricted. मतलब क्या, आप जैसे बोलते हैं कोई एक डॉक्टर है, तो वो डॉक्टर क्या होता है, प्रॉपर ट्रेनिंग लेता है, प्रॉपर एजुकेशन लेता है, प्रॉपर एक डिग्री या एक कोर्स कंप्लीट करता है, तब वो एक प्रोफेशनल और प्रैक्टिस करता है, तब वो एक प्रोफेशनल पर्सन कहलाता है। इसका मतलब है जब हम प्रोफेशन की बात करें तो प्रोफेशन कहीं ना कहीं हमारा एक जो स्पेशलाइज्ड नॉलेज किसी एक पर्टिकुलर फील्ड में और प्रॉपर ट्रेनिंग या प्रैक्टिस जो आप कहते हैं, मगर यहाँ पे जो एंट्री होती है वो रेस्ट्रिक्टेड होती है, मतलब हर कोई उसमें एंटर नहीं हो सकता, आपको एक प्रॉपर प्रोसेस से गुजरना पड़ता है तब आप किसी चीज़ के प्रोफेशनल कहलाते हो, जैसे लॉयर हो गया, डॉक्टर हो गया। हम देखते हैं मेन फीचर्स क्या है और हमें कंपेयर करना है फीचर्स किसको, जो प्रोफेशन के फीचर्स हैं उनको मैनेजमेंट के साथ कि ये मैनेजमेंट को हम प्रोफेसर प्रोफेशन कंसीडर कर सकते हैं कि नहीं। तो पहले हम देखते हैं well defined body of knowledge. इसका मतलब क्या है, मैनेजमेंट जो है एक well defined body of knowledge है, मतलब क्या, प्रॉपर एक उसकी पढ़ाई है, थ्योरेटिकल आप नॉलेज गेन करते हो, प्रॉपर एक कोर्स करते हो, जब आप प्रॉपर एक ड्यूरेशन कवर कर लेते हो उसके बाद प्रॉपर प्रैक्टिस करते हो, ट्रेनिंग करते हो, इसके बाद आप प्रोफेशनल कहलाते हो, मतलब प्रोफेशन में आते हो। मगर वहीं यदि मैनेजमेंट की बात करें तो मैनेजमेंट भी हम कह सकते हैं क्या आप जब एमबीए कर रहे होते हैं तो आप जनरली आज के टाइम पे मैनेजर आप जो बोलते हैं हम मैनेजर्स बोलते हैं, तो एक मैनेजमेंट की भी कहीं ना कहीं प्रॉपर एक नॉलेज है, एक प्रॉपर पढ़ाई है, एक प्रॉपर थ्योरी या एक पूरा कोर्स है जिसको आप करते हो। तो हम कह सकते हैं कि पहला जो फीचर है मैनेजमेंट प्रोफेशन का वो मैनेजमेंट में प्रेजेंट। मगर जब हम दूसरे फीचर की बात करते हैं, दूसरा फीचर है हमारा रेस्ट्रिक्टेड एंट्री। रेस्ट्रिक्टेड एंट्री का मतलब होता है हर कोई उस बिजनेस में एंटर नहीं कर सकता या हर कोई इस प्रोफेशन में या उस पर्टिकुलर फील्ड में एंटर नहीं कर सकता। जैसे डॉक्टर है तो हर कोई डॉक्टर जब एक पूरा ड्यूरेशन या एक चीज़ कवर कर लेगा, लॉयर है एक चीज़ कवर कर लेगा, पढ़ाई हो जाएगी, उसकी प्रैक्टिस हो जाएगी, तब वो लॉयर कहला रहा है या डॉक्टर कहला रहा है। मगर मैनेजर के साथ ऐसा नहीं है। मैनेजर आज आप देखते हैं बड़े-बड़े जो इंस्टीट्यूट्स हैं, बड़े-बड़े ऑर्गेनाइजेशन है, वो मैनेजर के लिए एमबीए मांगते हैं। मगर कई ऑर्गेनाइजेशंस ऐसे भी हैं छोटे जहाँ पे मैनेजर के लिए कोई आपको पर्टिकुलर क्वालिफिकेशन की ज़रूरत नहीं होती। यदि आप एक्सपीरियंस्ड हो उस पर्टिकुलर फील्ड में तो आप क्या हो जाते हो, मैनेजर हो जाते हो। तो आप ये कह सकते हो कि प्रोफेशन का ये वाला जो फीचर है रेस्ट्रिक्टेड एंट्री वाला, ये मैनेजमेंट में प्रेजेंट नहीं। तीसरा आपका प्रेजेंस ऑफ प्रोफेशनल एसोसिएशन, मतलब जैसे आप मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया की बात करते हो, बार काउंसिल ऑफ इंडिया, जो कि पूरे डॉक्टर्स या लॉयर्स को क्या करती है, मैनेज करती है या उनको एक code of conduct, rule regulation, set of rule regulations provide करती है, जिसके अकॉर्डिंगली उनको अपनी जो प्रोफेशन है उसकी प्रैक्टिस करनी रहती है। यदि उस वो प्रोफेशन में उस प्रैक्टिस या उस रूल या जो उसका कोड ऑफ कंडक्ट है उसको यदि तोड़ते हैं तो इवन उनका जो लाइसेंस होता है या उनका जो एक तरीके से डिग्री होती है उसको भी कैंसिल कर दिया जाता है। मतलब यहाँ पे एक प्रॉपर बॉडी है, प्रॉपर एसोसिएशन है जो कि उनको रेगुलेट कर रहा है और आपको उनकी जो भी कंडीशंस होती है उनको फॉलो करनी रहती है, माननी पड़ती है। मगर मैनेजमेंट में अभी प्रेजेंटली एक इंस्टीट्यूट है ए I am ए, जिसको ऑल इंडिया मैनेजमेंट एसोसिएशन आप कहते हैं, और ऑल इंडिया मैनेजमेंट जो एसोसिएशन है वो क्या करता है कि सारे जो मैनेजमेंट है, मैनेजर्स हैं, उनका एक ग्रुप या एक तरीके से उनको मेंबर्स बनाता है और उनके जो भी प्रॉब्लम्स या इश्यूज होते हैं वो सॉल्व करता है, रिजॉल्व करता है। मगर हर मैनेजर को ज़रूरी नहीं है कि वो उसका मेंबर, मतलब legally it is not compulsory to become a member of I A M A, मगर यहाँ पे कंपलसरी है। जैसे आप डिग्री होते हो, जैसे आपके पास लाइसेंस आ जाता है, आप अपने आप उस एसोसिएशन के मेंबर हो जाते हो, आपका एक पर्टिकुलर नंबर हो जाता है जिसके थ्रू आप क्या होते हो, उस जो ऑर्गेनाइजेशन है उसके मेंबर होते हो और आप सीधे उसके जो भी rule regulation code of conduct होंगे उनको फॉलो करने के लिए बाध्य हो जाते हो एक तरीके से, मतलब आपको फॉलो ही करने पड़ेंगे। तो हम ये कह सकते हैं कि प्रोफेशनल एसोसिएशन वाला फीचर पार्टली प्रेजेंट है, पार्टली प्रेजेंट नहीं। मगर जब हम नेक्स्ट की बात करते हैं एथिकल कोड्स, एथिकल कोड्स का मतलब होता है एथिक्स, मतलब कि लॉ और एथिक्स दो वर्ड आते हैं हमारे सामने। लॉ मतलब लीगल, मतलब कोई चीज़ यदि लीगल है, इलीगल है, वो लॉफुल है या अनलॉफुल है, मतलब कि उसके लिए आप पनिशमेंट लेते हो। मगर एथिकल जो चीज़ें हैं वो सोसाइटी जज करती है कि क्या चीज़ सही है और क्या चीज़ सही नहीं। मतलब यदि सोसाइटी की नज़र में कोई चीज़ अच्छी नहीं है, बाहर कचरा फेंकना अच्छा नहीं है, गाल मतलब बाय चांस अब्यूज वर्ड यूज़ करना अच्छा नहीं है, रिस्पेक्ट, बड़े को रिस्पेक्ट देना अच्छी बात होती है, नहीं दे रहे हो तो बेकार चीज़ है। तो ये कुछ एथिक्स होते हैं, ये एथिकल कोड्स होते हैं जो कि एक कोई ऑर्गेनाइजेशंस या एक कोई जो एसोसिएशन होते हैं वो फॉर्म कर रहे होते हैं। जैसे हमने देखा डॉक्टर्स के कुछ एथिक्स होते हैं कि किस तरीके से पेशेंट को ट्रीट करना है, लॉयर के कुछ एथिक्स हैं कि वो जो उसका पहला मोटिव होगा वो जो भी उसका क्लाइंट होगा उसको आ, क्या दिलाए, जस्टिस प्रोवाइड करवाए। तो यहाँ पे कुछ एथिकल कोड्स होते हैं प्रोफेशन में जिसको फॉलो करना रहता है, मगर मैनेजमेंट में ऐसा कोई एथिकल कोड नहीं है। कुछ कोड ऑफ कंडक्ट हैं मगर ओबे मतलब कोई एक तरीके से कंपल्शन नहीं है मैनेजर्स के ऊपर कि वो उन चीज़ों को फॉलो ही कर रहे होते हैं। नेक्स्ट और फिफ्थ जो पॉइंट है हमारा वो है सर्विस मोटिव। मतलब जो प्रोफेशन है उसमें जो मेन मोटिव होता है वो सर्विस मोटिव होता है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे से अच्छी सर्विस प्रोवाइड करो, ना कि आप पैसा अर्न करना चाहते हो। मतलब पैसा तो ठीक है, सर्वाइवल के लिए आपका पैसा ज़रूरी है, मगर आपका मेन मोटिव ये नहीं होता कि आप सामने वाले को पूरी तरीके से एक्सप्लॉइट करो या पूरी तरीके से उससे पैसा लो। मगर यदि आप मैनेजमेंट की बात करो, बिजनेस, क्योंकि मैनेजमेंट एक ऑर्गेनाइजेशन है, फर्म में लग रहा है, तो कहीं ना कहीं कोई फर्म या कोई ऑर्गेनाइजेशन यदि उसको सर्वाइव करनी होगा तो वो क्या करेगी, वो हमेशा प्रॉफिट अर्निंग उसका सोल एम होगा, मेन एम होगा जिसके लिए वो काम कर रही हो। तो यही चीज़ वो होती है क्या कि इनका जो मोटिव है प्रोफेशन का वो सर्विस मोटिव है, मगर यहाँ पे जो मैनेजमेंट है उसका मोटिव क्या होता है, प्रॉफिट मोटिव है। तो हम क्या कंक्लूड कर सकते हैं कि ऑल फीचर्स लगभग not present in, है ना, मैनेजमेंट, ऑल फीचर्स मतलब पार्टली पार्टली प्रेजेंट है। तो मगर हम ये कह सकते हैं फ्यूचर में जाके यदि प्रॉपर तरीके से एक सही ऑर्गेनाइजेशन बनाए या एक एसोसिएशन प्रॉपर बनाए और सारी ही चीज़ों को रेगुलेट करे, या आने वाले फ्यूचर के टाइम पे जैसा हम डिस्कस करते हैं कि एक प्रॉपर एजुकेशन होगा, एक प्रॉपर पढ़ाई होगी, तब आप कहीं के मैनेजर कहला रहे हो, तब आप क्या हो रहे हो, उस प्रोफेशन में एंटर हो रहे हो। तो कह सकते हैं अपन in future it can become, है ना, Management on path of becoming, but management is on a path of becoming क्या uh, एक तरीके से प्रोफेशन है ना। तो management is becoming a path, है ना। तो आप कह सकते हो कि मैनेजमेंट क्या है, पाथ पे है कि वो क्या बन जाए, प्रोफेशन बन जाए। चले हम देखते हैं लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट के बारे में। लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट का मतलब क्या हुआ कि जो आपका एक ऑर्गेनाइजेशन है उस ऑर्गेनाइजेशन में कौन-कौन से लेवल पे मैनेजमेंट होता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं टॉप लेवल मैनेजमेंट की, सेकंड मिडिल लेवल और थर्ड आपका लोअर लेवल मैनेजमेंट। यदि आप इसमें दो चीजें लिखी हुई हैं, अथॉरिटी और अकाउंटेबिलिटी। अथॉरिटी का मतलब होता है एक तरीके से जो आप, अ, वर्क करते हैं उसकी पावर, मतलब काम करने की जो आपको पावर है उसको आप अथॉरिटी कहते हैं। तो अथॉरिटी हमेशा जो ट्रांसफर होगी वो टॉप लेवल से मिडिल, मिडिल से लोअर को ट्रांसफर होगी। मगर जो अकाउंटेबिलिटी होगी, अकाउंटेबिलिटी का मतलब होता है आंसरेबिलिटी, मतलब जो आपको काम मिला हुआ है उस काम के लिए आप किसके लिए आंसरेबल होंगे। तो हमेशा आप जो आंसरेबल होंगे आपके ऊपर लेवल पे जो सुपीरियर होगा उसके लिए होंगे। तो लोअर वाला मिडिल पे क्या रहेगा, अकाउंटेबल रहेगा, और मिडिल वाला टॉप पे अकाउंटेबल रहेगा। तो यदि हम टॉप लेवल मैनेजमेंट में बात करें तो टॉप लेवल में हमारे पास आते हैं चेयरमैन कंपनी के जो होते हैं, MD, managing director, GM, general manager और सीईओ। इसके अलावा जो टॉप पोजीशंस में होते हैं, टॉप लेवल पे होते हैं, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स वगैरह, ये सारे हमारे टॉप लेवल के, अ, मेंबर्स होते हैं या टॉप लेवल के पार्ट होते हैं। जब हम फंक्शंस की बात करते हैं तो फंक्शन में सबसे पहला जो टॉप लेवल मैनेजमेंट का फंक्शन होगा वो होगा determining objective of the enterprises. क्यों? क्योंकि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन में जो ऑब्जेक्टिव्स होंगे ऑर्गेनाइजेशन के वो डिसाइड कौन करेगा, वो डिसाइड करेगा टॉप लेवल मैनेजमेंट। दूसरा, जो पॉलिसी और प्लान होंगी जो हमारा ऑर्गेनाइजेशन अचीव करना चाहेगा वो भी जो फ्रेम करेगा वो कौन करेगा, टॉप लेवल मैनेजमेंट करेगा। इसके बाद है जो organising activities to be performed by person working at middle level. अब काम मिडिल लेवल वालों को कौन देगा या उनकी जो एक्टिविटीज होगी उनको ऑर्गेनाइज कौन करेगा, टॉप लेवल मैनेजमेंट। इसके बाद है assembling all the resources such as finance, fixed assets etcetera. तो ये सारा काम भी किसका होगा, टॉप लेवल मैनेजमेंट का होगा। मतलब सारी चीजों को अरेंज करना ताकि बिजनेस जो होगा, ऑर्गेनाइजेशन जो होगा वो स्मूथली और प्रॉपरली वर्क कर सके। इसके बाद है जो इंटीग्रेट करना diverse elements and coordinate the activities, मतलब जो अलग-अलग चीजें हैं ऑर्गेनाइजेशन में उन सारी एक्टिविटीज को एक साथ इकट्ठा करके और उन एक्टिविटीज को कोऑर्डिनेट करके क्या करना है, एक सही चैनल के थ्रू, एक सही माध्यम के थ्रू उसको, अ, चलाना। तो वो भी काम किसका होगा, टॉप लेवल मैनेजमेंट। अगला हमारा जो है वो है middle level management. Middle level में जो आपके मैनेजर्स होते हैं वो आते हैं। मैनेजर्स जैसे sales manager, purchase manager, finance manager, HR हो गया, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर हो गया। तो ये सारे लोग हमारे किसमें आते हैं, मिडिल लेवल मैनेजर में। इनको काम देगा कौन, टॉप लेवल, ठीक है, और ये किसको काम देंगे, लोअर लेवल को। तो इनका काम क्या होता है, सबसे पहला जो इंटरप्रिटेट करना। इंटरप्रिटेट करने का मतलब क्या हुआ, एक तरीके से जो पॉलिसीज, जो एक तरीके से प्लान्स या जो objectives top level management set कर रहा है उस चीज़ों को लोअर लेवल तक को समझाना, तो इसका मतलब वो आपको इंटरप्रिटेट करना। दूसरा, organising the activities of different department. अब जो अलग-अलग मैनेजर अपने अपने डिपार्टमेंट के होंगे वो अपनी जो एक्टिविटीज होंगी उनको प्रॉपर तरीके से ऑर्गेनाइज करेंगे। ऑर्गेनाइज का मतलब क्या हो गया कि जो भी उनको रिक्वायर्ड रिसोर्सेज होंगे उन रिसोर्सेज को इकट्ठा करेंगे और जो प्रॉपर आपका जो स्टाफ की ज़रूरत होगी, जो रिक्वायर्ड एम्प्लॉयज़ की ज़रूरत होगी उनको, अ, रिक्रूट करेंगे, सेलेक्ट करेंगे। तो फाइंडिंग आउट और recruiting, selecting and appointing the required employees. इसके बाद है motivating the person to perform to their best ability. क्यों? क्योंकि एक मैनेजर ही है जो सुपीरियर, जो नीचे उनके काम कर रहे होंगे, अ, नीचे लेवल पे जो उनके काम कर रहे होंगे, लोअर लेवल पे जो काम कर रहे होंगे, उनको मोटिवेट करेगा कि वो अपनी बेस्ट एबिलिटी के हिसाब से क्या करे, वर्क करे। और last, cooperate with other department, मतलब आपस में जो और भी डिपार्टमेंट्स ऑर्गेनाइजेशन में है उन ऑर्गेनाइजेशन, उन डिपार्टमेंट्स के बीच में ऑर्गेनाइजेशन के कोऑर्डिनेशन का काम। लास्ट जो आपका आता है वो लोअर सुपरवाइजरी या ऑपरेशनल लेवल जिसको आप बोलते हो, जहाँ पे एक्चुअल में जो प्रोडक्ट, अगर प्रोडक्शन कंपनी है तो प्रोडक्शन हो रहा होता है, यदि कोई मार्केटिंग कंपनी है या कोई लोअर लेवल पे, मतलब एक्चुअल में लोअर लेवल पे जो आपकी ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ है वो हो रही होती हैं जो कि बिजनेस को चला रही होती है। इसमें आपके सुपरवाइजर, सुपरिटेंडेंट, फोरमैन एटसेट्रा ये सारे लोग आ जाते हैं। मेन फंक्शन इसका क्या होगा, रिप्रेजेंटिंग the problems और ग्रीवेंसेस ऑफ वर्कर्स। मतलब अब इनके जो वर्कर्स जो काम कर रहे होंगे इनकी जो प्रॉब्लम्स होगी इन प्रॉब्लम्स को रखना मिडिल लेवल पे। मेंटेनिंग गुड वर्किंग कंडीशंस, जो एम्प्लॉइज काम कर रहे हैं उनके लिए एक अच्छी वर्किंग कंडीशंस बनाना। क्यों? क्योंकि जब उनको अच्छी वर्किंग कंडीशन होंगे तो वो हमेशा जो ऑर्गेनाइजेशन है उसमें एक तरीके से फ्रेश फील करेंगे और हमेशा अपना बेस्ट देने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा जो वर्कर्स काम कर रहे हैं उनकी सेफ्टी को लेके, उनकी सेफ्टी को लेके क्या करना, देखना या सेफ्टी को देखना कि प्रॉपर जो वर्कर्स काम कर रहे हैं उनने हेलमेट पहना है कि नहीं है, ग्लव्स पहना है कि नहीं है, जो शूज़ हैं, हार्ड शूज़ जो होते हैं, इंडस्ट्रियल शूज़ जो होते हैं वो पहने हैं कि नहीं है, उनको किसी तरीके की दिक्कत या परेशानी तो नहीं हो रही वर्किंग जो कंडीशन है या वर्किंग जो एनवायरनमेंट है। उसके बाद they try to maintain precise standard of quality. जो क्वालिटी है प्रोडक्ट की आपकी हो गई या आपके जो काम की वर्क की क्वालिटी है उस पर ध्यान देना। They are responsible for boosting the moral of workers, और जो वर्कर्स हैं उनका जो मॉरल है, उनका जो मोटिवेशन है उसको बूस्ट करने का काम भी आपका कौन सा लेवल करता है, लोअर लेवल ऑफ मैनेजमेंट। तो इस तरीके से हमने तीनों लेवल डिस्कस किए जिसमें आपका टॉप लेवल, मिडिल लेवल और लोअर लेवल आ गया। इस चैप्टर में अभी हमारा एक लास्ट टॉपिक कोऑर्डिनेशन बचा हुआ है जिसका एक अलग वीडियो बनाएंगे क्योंकि थोड़ा सा वो टॉपिक कंफ्यूजिंग टॉपिक हो जाता है और उससे केस स्टडी और डायरेक्ट क्वेश्चंस भी आपको एग्जाम्स में आते हैं। तो वो टॉप जो वीडियो होगा वो हम कल आपके साथ शेयर कर देंगे। और जिन बच्चों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर दें और हमें इसी तरीके से लाइक करके और शेयर करके हमारे वीडियोस हमें मोटिवेट करते रहें ताकि हम आपको एक जो फ्री एजुकेशन देने की, अ, अ, चीज़ें सोच रहे हैं उनको आगे बढ़ा सकें।